फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं ट्राइडेंट लिमिटेड की और साथ में हम बात करेंगे आलोक इंडस्ट्रीज की। एक्सपोर्ट के ये दो धुरंधर खिलाड़ी क्या आगे जाके कमाल कर सकते हैं, क्योंकि हमारा फाइनेंशियल ईयर 2022 और 23 का बजट हमारे सामने आ चुका है। इस बजट में बहुत सारी अनाउंसमेंट हुई है टेक्सटाइल सेक्टर के लिए, स्पेशली जो एक्सपोर्ट का कारोबार करती है, जो इंपोर्ट में बहुत सारी मशीनरी मंगा के अपने कारोबार को आगे बढ़ाने की कोशिश करी है, उनके लिए बहुत सारी पॉजिटिव बातें निकल कर आई है और यहां से बड़ी तेजी की संभावना बन सकती है। फिलहाल ट्राइडेंट लिमिटेड ने बहुत बड़ी तेजी बना दी थी, लेकिन काफी समय से फिलहाल अब करेक्शन के दौर में यहां से नई तेजी की संभावना बन सकती है। आलोक इंडस्ट्री ने भी काफी समय के बाद अपनी 52 वीक की नई हाई बनाई है। यहां से आलोक इंडस्ट्री में पॉजिटिव संभावना बन सकती है, क्योंकि जो रिजल्ट पेश किया वो बहुत ही बेहतरीन है। कंपनी ने लगभग अपने लॉस को खत्म कर दिया है और अब प्रॉफिट की तरफ बढ़ने लगी, तो यहां से आलोक इंडस्ट्री में भी बड़ी तेजी बन सकती है। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम में, क्या आने वाले समय में ये दोनों स्टॉक मल्टीबैगर बन सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने ट्राइडेंट लिमिटेड करीब आपको सिक्स रुपीज़ के आसपास पिक करवाया था और काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है। अब इसकी नई शुरुआत हो सकती है। यहाँ पे जो बजट आया बहुत ही शानदार है। इस हमारे यूनियन बजट 2022 में टेक्सटाइल सेक्टर के लिए बजट से करीब 8.1% की ज़्यादा एलोकेशन की गई है और सरकार ने ठाना है कि टेक्सटाइल सेक्टर को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाना है और यहाँ से बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी होती है क्रिएट, और इसीलिए सरकार इस सेक्टर को बहुत ज़्यादा मदद कर रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सरकार की तरफ से जो अनाउंसमेंट की गई है कि करीब 12,382 करोड़ रुपीज टेक्सटाइल सेक्टर को आवंटन किया जाएगा और इस अमाउंट के माध्यम से टेक्सटाइल सेक्टर इससे अच्छे से अपना ग्रोथ कर पाएगा और अपने कारोबार को आगे बढ़ा पाएगा। सरकार ने ये जो अपने अनाउंसमेंट की है, इसके अंदर जो पीएलआई स्कीम लॉन्च की है, उस पीएलआई स्कीम में सरकार टेक्सटाइल सेक्टर को बहुत ज़्यादा मदद कर रही है। सरकार की तरफ से जो पीएलआई स्कीम है उससे सरकार ने कहा है कि करीब हमने 60 लाख जॉब क्रिएट कर दिए और आने वाले समय में जो सरकार की तरफ से जो अपनी मंशा जाहिर की है कि करीब 30 लाख करोड़ प्रोडक्शन हो जाएगा आने वाले 5 साल में इस स्कीम के माध्यम से और तेजी से ग्रो करने वाला बिजनेस बनेगा टेक्सटाइल सेक्टर। तो ये बहुत ज़्यादा तेजी की संभावना बनने वाली है टेक्सटाइल सेक्टर के लिए। जो रकम इनको एलोकेशन की गई है वो बहुत ही बड़ी रकम है, इसका बेनिफिट पूरा टेक्सटाइल सेक्टर को आराम से मिल सकता है। तो आने वाले समय में ये टेक्सटाइल सेक्टर के स्टॉक बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। और सबसे अच्छी बात इनके लिए जो निकल कर आई है, जो इंपोर्ट ड्यूटी थी मशीनरी के ऊपर उसको रिड्यूस कर दिया है, यानी इंपोर्ट ड्यूटी को कम किया गया है। यानी अब जो ये मशीनरी खरीदेंगे बाहर से उस पर इनको खर्च कम आएगा, तो ऐसे में इनकी कॉस्टिंग में कमी आएगी, तो इनको बेनिफिट भी मिलेगा। तो ऐसे में टेक्सटाइल सेक्टर को बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है। तो ऐसे में ट्राइडेंट लिमिटेड और आलोक इंडस्ट्री दोनों तेजी से आगे बढ़ सकते हैं और यही मौका है जब आप इसमें खरीदारी कर ले, क्योंकि बजट के अंदर वो संभावना दिख रही है। अब अब ट्राइडेंट लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक आज करीब 61.40 पर ओपन हुआ, 61.45 की इसने हाई बनाई, 60.30 की लो है। फिलहाल स्टॉक 60.95 पर है, जहां पे 1.08% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अभी साढ़े बारह के आसपास का टाइम है, अच्छे से तेजी से स्टॉक आगे बढ़ रहा है। इसके अगर वॉल्यूम को हम एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका टू करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 74 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ और कल इसका 63 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, अभी 29 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ। तो आपको वॉल्यूम थोड़ा कम दिखाई देगा क्योंकि काफ़ी समय से स्टॉक आपको एक ही जगह पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, इस वजह से लोग यहाँ पे थोड़ा सा अभी एंट्री करने से बच रहे हैं, लेकिन यही मौका है यहाँ पे एंट्री करने का क्योंकि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। Thirteen point one zero fifty week का लो है, seventy point three five fifty week का हाई है। फिलहाल स्टॉक आपको सिक्सटी के आसपास मिल रहा है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि Motilal Oswal की तरफ से बाय की कॉल दी गई है। उनका कहना है कि आपको करंट लेवल से खरीदारी करनी चाहिए और 73 का उनकी तरफ से टारगेट दिया गया जो बहुत जल्द आ सकता है। सबसे अच्छी बात है कि जो इन्होंने दिसंबर का रिजल्ट पेश किया क्वार्टर थ्री का, बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे इनका रेवेन्यू 1.98 थाउजेंड करोड़ भी निकल कर आया है, जहाँ पे 51.94% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हमें बढ़त देखने को मिली। नेट इनकम 211.09 करोड़ रुपीज की रही है, जहाँ पे 88.22% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बढ़त देखने को मिली। डायलूटेड ईपीएस 0.42 रहा है, जहाँ पे 90.91% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बढ़त देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 10.66% रहा, जहाँ पे 23.81% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बढ़त देखने को मिली। तो सारे आंकड़े बहुत ही जबरदस्त है और बहुत ही बेहतर रिजल्ट पेश किया है कंपनी ने। और इसके लिए जो सबसे बड़ी बात है, जो प्लस पॉइंट है, वो ये है कि यहाँ पे एफ I, D I और म्यूचुअल फंड ने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया है। ये शेयर होल्डिंग पैटर्न इशारा कर रहा है कि यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि प्रमोटर की होल्डिंग अगर हम देखें तो 73.02% थी जून और सितंबर में। दिसंबर में प्रमोटर ने अपनी कुछ होल्डिंग कम किया, यानी 72.94 किया है, तो मामूली सी होल्डिंग घटी है, कोई चिंता की बात नहीं। इससे पहले उन्होंने दो बार अपनी होल्डिंग को बढ़ाया भी था। फिलहाल जो इसकी ऊपर की लिमिट 75% तो वहाँ तक प्रमोटर अपनी होल्डिंग बना के बैठे हैं, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। प्रमोटर बहुत मजबूत है, कोई भी इनका गिरवी शेयर नहीं है, जो बहुत ही अच्छी बात है। एफ आई की बात करें तो 1.60% की होल्डिंग जून में थी, उसको बढ़ा के सितंबर में 2.14% कर लिया। दिसंबर में होल्डिंग बढ़ के हो गई है 2.48%। तो लगातार एफ आई अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है। ये इन्वेस्टमेंट जो एफ आई का बढ़ रहा है, ये इशारा है कि ये स्टॉक तेजी से आगे बढ़ेगा, क्योंकि एफ आई अपनी हमारे बाजार पे मजबूत पकड़ रखते हैं, उनको पता है कि कौन से स्टॉक में निवेश करना चाहिए जो हमें शॉर्ट टर्म में अच्छा रिटर्न दे। तो ये एफ आई के पैमाने पे खरा उतरने वाला स्टॉक है। बात करें डी I की, तो जून और सितंबर में उनकी होल्डिंग 0.01% थी, लेकिन दिसंबर में डी I ने भी अपनी होल्डिंग को दुगुना कर दिया, यानी 0.02% की होल्डिंग हो गई है। म्यूचुअल फंड की बात करें तो जून और सितंबर में 0.01% की होल्डिंग थी, दिसंबर में उन्होंने अपनी होल्डिंग को डबल कर दिया, यानी 0.02% कर लिया। अदर्स की बात करें तो 25.37% की होल्डिंग जून में थी, 24.83 हुई सितंबर में, 24.56 हुई दिसंबर में। तो यहाँ पे होल्डिंग किसकी घटी है? जनरल पब्लिक की। लेकिन होल्डिंग बढ़ाई किसने? तो यहाँ पे एफ I, D I और म्यूचुअल फंड सब अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं। तो आप समझ लो ये आने वाले समय का डेफिनेटली एक बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है और ये मौका है जब आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर ले। आने वाले समय ये आपको मालामाल कर सकता है। फिलहाल कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है। 85% बाय की कॉल है, 6% सेल की कॉल है, 9% होल्ड की कॉल है। मतलब 100 में से 94% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं।
एक बार इसके पीवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 59.08 पर फर्स्ट सपोर्ट है, स्टॉक और नीचे गया तो 57.87 तक जा सकता है। थर्ड सपोर्ट 56.23 का है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 61.93 का फर्स्ट टारगेट है, 63.57 का सेकंड टारगेट है, 64.78 का थर्ड टारगेट है। तो बिल्कुल इसके जो टारगेट है ये इशारा कर रहे हैं कि तेजी से स्टॉक आगे बढ़ेगा और इस बार ये नई हाई बना सकता है। तो इसको आप फाइव ईयर के लिए होल्ड करके रख लें, डेफिनेटली ये स्टॉक आपको फाइव हंड्रेड तक जाता हुआ दिखाई देगा। बहुत ही अच्छा स्टॉक है और ये कम से कम समय में आपका ये टारगेट अचीव हो सकता है। पाँच साल आपको इंतजार भी नहीं करना पड़ेगा, उससे पहले भी टारगेट अचीव कर सकता है। बहुत ही अच्छा स्टॉक है, कंपनी लगातार प्रगति में है। चलते हैं आलोक इंडस्ट्री की तरफ। तो आलोक इंडस्ट्रीज में बड़ी तेजी के बाद में थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनी, क्योंकि काफी समय के बाद स्टॉक ने 35 की हाई बनाई थी। फिलहाल आज स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है, यानी स्टॉक आज ओपन हुआ 30.35 पर, हाई 30.50 की है, लो 28.95 का, लेकिन अभी स्टॉक 29.15 पर है, करीब 3.16% डाउन पर है। तो यहाँ पे अगर इसके वॉल्यूम को हम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका सिक्स करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले थ्री करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम होता, कल इसका थ्री करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, आज टू करोड़ का वॉल्यूम हो गया। अभी बाजार शुरू है तो खत्म होते होते बाजार की क्लोजिंग तक ये आराम से थ्री करोड़ तक पहुंच जाएगा। Eighteen point seven zero fifty rupees का लो है, thirty five point eight zero fifty rupees का हाई है, ट्वेंटी रुपीज़ से स्टॉक दौड़ते हुए थर्टी फाइव तक पहुंचा है। फिलहाल स्टॉक 29.05 पर है। ये एंट्री का मौका बनता है क्योंकि इस बार ये स्टॉक एक्टिव मोड में आ चुका है, यहाँ पे नई हाई बन चुकी है, बहुत तेजी से स्टॉक अब आगे बढ़ सकता है क्योंकि इसने जो रिजल्ट पेश किया बहुत ही बेहतरीन है क्वार्टर थ्री का। कंपनी की टोटल इनकम 2142.47 करोड़ रुपये निकल कर आई है, जहाँ पे 12.14% की यह पिछले क्वार्टर से बढ़त देखने को मिले। पिछले क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 1910.50 करोड़ रुपये थी और 75.51% ज़्यादा है पिछले साल सेम क्वार्टर से। पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 1220.71 करोड़ रुपीस थी और कंपनी ने net profit after tax 0.15 crore rupees का बताया। तो आप देख लो कंपनी लगभग प्रॉफिट में आ चुकी है काफ़ी समय के बाद। अब यहाँ से तेजी से स्टॉक बढ़ेगा और ये स्टॉक आपको आने वाले समय में मालामाल कर सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके रिवेन्यू को देखें तो कंपनी ने लगातार अच्छा अपना रिवेन्यू जनरेट किया है। दिसंबर 2020 में 1202 करोड़ रुपीज़ का था, मार्च में बढ़कर 1467 करोड़ रुपीज़ हो गया। जून में फिर कुछ कमी आई, 1264 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू, लेकिन सितंबर 2021 में 1905 करोड़ रुपीज़ तक इनका रिवेन्यू पहुंच गया और इस दिसंबर में इनका रिवेन्यू लगभग 2130 करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया। तो रिवेन्यू लगभग दुगुना हो चुका है। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है स्टॉक ने। इसके प्रॉफिट को अगर हम देखें तो दिसंबर में 35.12 करोड़ रुपीज़ का लॉस था, मार्च में ज़बरदस्त लॉस हुआ था 500 करोड़ रुपीज़ का, लेकिन जून में लॉस में कमी आई, 97.65 करोड़ रुपीज़ का लॉस हुआ। सितंबर में इन्होंने अपने लॉस को और कम किया, 84.11 करोड़ रुपीज़ का लॉस। दिसंबर आते आते लगभग कंपनी आ चुकी है प्रॉफिट में। तो ये आप देख लो, बहुत ही ज़बरदस्त प्रदर्शन किया इसने।
इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पे प्रमोटर बहुत मजबूत है, जिसमें जेएम फाइनेंशियल है और साथ में रिलायंस इंडस्ट्रीज है। 75 परसेंट की होल्डिंग लेके बैठे, तीन क्वार्टर से अनचेंज है, कोई भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। एफआई की बात करें तो 1.30 परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 1.39 की सितंबर में, फिलहाल दिसंबर में 1.45 परसेंट की होल्डिंग है। तो एफआई लगातार इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहे हैं स्टॉक में, जैसे ट्राइडेंट में बढ़ा है वैसे ही एफआई का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर भी बढ़ रहा है। आप समझ लो यह स्टॉक कमाल कर सकता है आने वाले समय में। डीआई की बात करें तो 0.74 परसेंट की होल्डिंग तीन क्वार्टर से लेकर के हुई है, कोई उनकी होल्डिंग चेंज नहीं है, ये सबसे अच्छी बात है। तो मजबूती के साथ बने हुए डीआई। म्यूचुअल फंड की बात करें तो 0.02 परसेंट की होल्डिंग है जो तीन क्वार्टर से अनचेंज है। ये शेयर होल्डिंग पैटर्न इशारा कर रहा है कि यह स्टॉक अब रॉकेट बनने को तैयार हो चुका है। डीआई की बात करें तो 22.96 परसेंट होल्डिंग जून में थी, 22.87 सितंबर में, फिलहाल 22.81 परसेंट की होल्डिंग है। तो ये शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही शानदार है और आपको आलोक में इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए क्योंकि स्टॉक तेजी से आगे बढ़ने को तैयार हो चुका है, क्योंकि इसने 52 वीक की नई हाई बना दी है। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक लेते हो, यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 29.40 पर फर्स्ट सपोर्ट है, 28.70 का सेकंड सपोर्ट है और 27.55 का थर्ड सपोर्ट है। तो ये गिरावट में आपको साढ़े सत्ताईस तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 31.25 का फर्स्ट टारगेट है, 32.40 का सेकंड टारगेट है और 33.10 का थर्ड टारगेट है। तो तेजी में ये 33 को पार करेगा और फिर तेजी के साथ ये बढ़ते हुए नया 52 वीक का हाई भी बना सकता है, लेकिन बाजार का साथ मिलना चाहिए। तो ये स्टॉक बहुत ही तेजी से आगे बढ़ने वाला है। आने वाले फाइव ईयर में इसकी प्राइस भी 500 को आराम से क्रॉस कर सकती है। तो निवेश बनाए रखे, दोनों स्टॉक बहुत ही तेजी से आगे बढ़ने वाले हैं और टेक्सटाइल सेक्टर के दोनों शानदार स्टॉक है जो एक्सपोर्ट का कारोबार भी तेजी से बढ़ा रहे हैं अपना। तो निवेश करें, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.